तो आए 3D animation के माधियम से समझते हैं कि एक fire extinguisher कैसे काम करता है जब हम safety pin को pull out करते हैं और handle को press करते हैं तो handle में लगे actuating rod valve और spring को नीचे धकेलता है और rod के end में लगे sharp point ट्यूब के valve में एक hole कर देता है जिससे कि tube का compressed CO2 gas बाहर निकल जाता है और cylinder के water को downward pressure लगाता है जिससे कि CO2 और water साइफल से होते हुए nozzle से बाहर निकल जाता है CO2 gas oxygen से ज़्यादा heavy होता है और oxygen और fuel के बीच में एक barrier create करता है और water temperature को cool down करने का काम करता है जिससे कि आग बुच जाता है क्या आपने कभी fire extinguisher real life में यूज किया है मुझे कमेंट में बताना